वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel को। दोस्तों, current affairs का 2000 क्वेश्चंस का ये हमारा सीरीज़ है, तिरपनवा वीडियो आज ये है। अभी इस वाले वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस मैं आपसे पूछूं उनके आंसर ज़रूर करिएगा। अगर आप कमेंट सेक्शन एक बार देखेंगे इस वीडियो का एक दो तीन घंटे बाद, तो आप देखेंगे वहाँ पर सबा नूर का नाम वहाँ पर आप ज़रूर मेंशन होगा, क्योंकि उन्होंने कमेंट सेक्शन में आंसर किए होंगे उन सभी क्वेश्चंस के जो इस वीडियो में पूछे जाएँगे। सिमिलरली सविता सिंह, इसके अलावा शिवांगी दुबे, मीना राज, ये सब वो लोग हैं जो यूजुअली हर एक वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस के आंसर्स करते हैं। पूजा शर्मा का नाम भी आपको वहाँ पर दिखेगा। देखिए, इन लोगों के नाम लेने का रीज़न ये है कि ये जो प्रैक्टिस है जिसमें आप रिकॉल करते हैं चीज़ों को, सडनली अगर आपसे कोई कुछ पूछता है और आप उसका आंसर कर पाते हैं, दैट मीन्स वो चीज़ आपकी अपनी है, आपने कहीं उसको सर्च नहीं करा है, सिर्फ आपने अपने दिमाग में उसको स्टोर करा हुआ है और जैसे ही मौका पड़ा आप उसको रिकॉल कर पाए। इसका मतलब ये है कि जब आप एग्जामिनेशन में बैठोगे और वहाँ पर पेपर देखोगे और पेपर में अगर ये क्वेश्चंस आएँगे, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगा, आप टू द पॉइंट एकदम सटीक तरीके से जो सही आंसर होगा उसका चुनाव कर पाएँगे। इसलिए इस प्रैक्टिस को आप मेंटेन करिए, ठीक है। सो अभी इस वाले वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएँ उनके आंसर्स ज़रूर करिएगा। और एक आपसे छोटी सी हेल्प चाहिए कि इस वाले वीडियो के लिंक को अपने WhatsApp पर, फेसबुक प्रोफाइल पर ज़रूर शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं हमारे साथ जुड़ पाएँ, इस चैनल के साथ आ पाएँ और ये जो current affairs का पूरा सीरीज़ है इसका बेनिफिट उठा पाएँ। सो आइए स्टार्ट करते हैं आज के अपने सेशन को। दोस्तों, आज के इस वाले वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि बजट 2023-24 में महिला सम्मान बचत पत्र योजना शुरू करने की घोषणा की है, जिसके तहत महिलाएँ अधिकतम दो लाख रुपए तक का निवेश दो सालों के लिए कर सकती हैं या फिर अधिकतम एक लाख रुपए तक का निवेश चार सालों के लिए कर सकती हैं या फिर तीन लाख रुपए तक का अधिकतम निवेश पाँच सालों के लिए कर सकती हैं, या फिर पाँच लाख रुपए तक का अधिकतम निवेश दो सालों के लिए कर सकती हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए। देखिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बजट से रिलेटेड है, बजट के एक एक पॉइंट को कंठस्थ करना बेहद ज़रूरी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। यहाँ पर दिया हुआ है कि बजट 2023-24 में प्रधानमंत्री विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह यानी कि पीएम पीवीटीजी विकास मिशन को लागू करने के लिए कितने करोड़ रुपए की राशि जो है इन्होंने आवंटित की है। अब ये पाँच हज़ार करोड़ रुपए हैं, ये दस हज़ार दस हज़ार करोड़ रुपए हैं, बीस हज़ार करोड़ रुपए या फिर ये पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। तो सही आंसर क्या आएगा? ऑप्शन डी, यानी कि पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा P M P V T G development mission में। याद रखिएगा ये एलोकेशन पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का।
नेक्स्ट हम बात करें, किस फसल की खेती के लिए हाल ही में नागालैंड सरकार और पतंजलि फूड्स लिमिटेड ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अब ये ड्रैगन फ्रूट है, एलोवेरा है, तुलसी है या फिर ये ताड़ के तेल है, ठीक है। तो सही आंसर क्या आएगा? पाम ऑयल। इसके लिए जो है नागालैंड सरकार और पतंजलि फूड्स लिमिटेड इसके बीच में समझौता इन्होंने किया।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, आप बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें study material रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है who inaugurated the forty six international Kolkata book fair on thirtieth January 2023। अब ये धर्मेंद्र प्रधान है, ममता बनर्जी हैं, नितिन गडकरी या फिर द्रौपदी मुर्मू। तो सही आंसर ऑप्शन बी यानी कि ममता बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि हाल ही में फोर्टी सिक्स्थ भारतीय तट रक्षक दिवस जो है 2023 का, ये किस दिन मनाया गया? अब ये 22 जनवरी है, 26 जनवरी है, 1 फरवरी या फिर 29 जनवरी। तो सही आंसर ऑप्शन सी यानी कि 1 फरवरी को इसको मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि 2 से 14 फरवरी 2023 तक समता कुंभ किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? अब ये कर्नाटक में, गुजरात में, उड़ीसा या फिर तेलंगाना। तो सही आंसर ऑप्शन डी यानी कि तेलंगाना में इसका आयोजन किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है कि हाल ही में स्पेन के राजदूत जोस मारिया रिडाओ ने किस देश को 2025 में मैड्रिड अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में थीम देश के रूप में आमंत्रित करने की घोषणा की है? अब ये पाकिस्तान है, चीन है, भारत या फिर जापान। तो सही आंसर क्या होगा आपका? इंडिया को यहाँ पर इनवाइट किया गया है।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ आपसे पूछा गया है कि हाल ही में इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स ने किस भारतीय को लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर प्रदान किया है? अब ये सोनिया गांधी हैं, डॉक्टर मनमोहन सिंह हैं, लाल कृष्ण आडवाणी या फिर रामनाथ कोविंद। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? ऑप्शन बी, यानी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह को इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स में जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर जो है उससे सम्मानित किया जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है कि हाल ही में शांति भूषण का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध थे। अब ये वकील थे, पत्रकार थे, वैज्ञानिक या फिर पर्यावरणविद। मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी को भी कोई डाउट हो कि ही वॉज अ लॉयर, ठीक है, एक वकील थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है अमृत धरोहर परियोजना ये किससे संबंधित है? योजना जो है जल संरक्षण से है, स्मारकों का संरक्षण है, आर्द्र भूमि संरक्षण है या फिर ये हिमालयी औषधि संरक्षण है। तो सही आंसर क्या होगा? वेटलैंड कंजर्वेशन से रिलेटेड है अमृत धरोहर योजना। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है हाल ही में प्रकाशित पुस्तक the last heroes foot soldiers of Indian freedom किसने लिखी है? ठीक है, अब ये पी साईनाथ हैं, दक्ष त्यागी हैं, गौतम दत्त हैं या फिर ये किरण बजाज हैं। तो ऑप्शन ए जो होगा पी साईनाथ, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, इसको ज़रूर याद रखिएगा। 14 मई के एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है 1 फरवरी 2023 को एशिया का पहला floating festival Gandhi Sagar floating festival कहाँ पर आयोजित किया गया? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश या फिर झारखंड। तो सही आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया गया। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी पर आधारित डिजी यात्रा सुविधा मार्च 2023 तक निम्नलिखित किस हवाई अड्डे पर लागू कर दी जाएगी? अब ये कोलकाता, पुणे, हैदराबाद या फिर उपरोक्त सभी। तो सही आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी, यानी कि कोलकाता हवाई अड्डा, पुणे हवाई अड्डा और हैदराबाद के हवाई अड्डे पर इसको स्टार्ट कर दिया जाएगा डिजी यात्रा को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ आपसे पूछा गया है कि भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन ये कब तक शुरू की जाएगी? जनवरी 2025 या फिर अक्टूबर 2024 या फिर मार्च 2024 या फिर ये दिसंबर 2023। तो सही आंसर ऑप्शन डी आएगा, दिसंबर तेईस 2023 तक इसको स्टार्ट कर दिया जाएगा, इंडिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने इस्लाम नगर का नाम बदलकर जगदीशपुर कर दिया है? अब ये उत्तर उत्तराखंड की सरकार है, उत्तर प्रदेश की है, मध्य प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट है जिसने इस्लाम नगर का नाम चेंज करके क्या कर दिया है आपका? जगदीशपुर कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि हाल ही में फिल्म निर्माता किसाना धुनी विश्वनाथ, इनका निधन हो गया। इन्हें दादा साहब फाल्के पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? अब ये 2010 में, 13 में, 15 में या फिर 16 में? तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? सही आंसर आएगा आपका ऑप्शन डी, यानी कि 2016। 2016 में इन्हें सम्मानित करा गया था दादा साहब फाल्के अवार्ड से। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पूछा गया है कि हाल ही में प्रसिद्ध कन्नड़ लेखक के वी तिरुमलेश इनका निधन हो गया। इन्हें कविता संग्रह अक्षय काव्य के लिए किस वर्ष साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? अब ये 2015, 10, 13 या फिर 16। तो सही आंसर 2015 में इनको जो है वो सम्मानित किया गया था। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर पूछा गया है महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने जय जय महाराष्ट्र माझा को राष्ट्र गीत के रूप में घोषित किया है, जो लिखा है किसके द्वारा लिखा गया है? श्रीनिवास काले, राजा बधे, दशराज पुजारी या फिर यशवंत देव। तो सही आंसर क्या होगा? राजा वचे, इनके द्वारा इसको लिखा गया है। इसके बाद आज के इस वाले सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, जिसमें आपसे पूछा गया है कि हाल ही में Gujarat ports infrastructure company limited ने गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर का पहला सीईओ किसे नियुक्त किया है? अब ये अरुण प्रकाश हैं, सुशील कुमार हैं, इनका नाम माधवेंद्र सिंह है या फिर ये है विष्णु भागवत। तो सही आंसर क्या आएगा यहाँ पर? सही आंसर आएगा ऑप्शन सी, यानी कि माधवेंद्र सिंह। सो दोस्तों, इसी के साथ आज के इस वाले वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye.